आपको ये भी बता दूं कि जो भी व्यक्ति फिल्म इंडस्ट्री में स्ट्रगल करने के लिए आता है तो वो आदर्श नगर के इस नागौरी जो है चाय वाले के पास ज़रूर आता है। अंधेरी पश्चिम के आदर्श नगर का हाल दिखाऊंगा, तो प्लीज़ बने रहिए वीडियो पे। चलते हैं। आदर्श नगर के इस इलाके में ज़्यादा करके जो है शूटिंग से रिलेटेड सारे सामान जो मिलते हैं वो इसी रोड पे मिलते हैं। लेकिन ये जो है अभी आप आएंगे तो वो गली बंद, मैंने आपको बताया वो बंद है, लेकिन फिर भी इन्होंने जो है अपने कि काम शुरू हो जाए जल्द से फिल्म का, इसके लिए ये पूरा दुकान खोल दिया है। अगर आपको कोई चीज़ ज़रूरत है, अभी पोस्ट प्रोडक्शन का काम अगर चल रहा है और कुछ ज़रूरत है तो आप यहाँ आके ले सकते हैं। नंबर भी दिखा दिया हूँ, कॉल कर सकते हैं। सर कॉल करेंगे तो फ़ोन करके मंगा लेंगे ना, तो मंगा लीजिएगा। मुझे भी रोका गया, देखिए सोशल डिस्टेंसिंग दुकान का पूरा पालन करते हुए। इसके आगे भी दिखाता हूँ क्योंकि बहुत सारे प्रोडक्शन के हाउस यहाँ पे थे जो छोटी मोटी म्यूज़िक एल्बम का काम करते थे, उन पे क्या असर हुआ है, क्या वो ऑफिसेस खुली हैं या वो ऑफिस बंद है। तो चलिए आगे चलते हैं। इस आदर्श नगर में जो है एक बहुत ही फेमस जो है वो फिल्म इक्विपमेंट है, आप देख रहे हैं बॉलीवुड, ये यहाँ पे सबसे ज़्यादा फेमस है और सबसे पुराना है। तो यहाँ पे आपको जो है ना, यहाँ पे फिल्म से रिलेटेड जो कैमरे के पार्ट्स वगैरह हैं वो यहाँ पे आपको मिल जाएंगे। इनका कैमरा इक्विपमेंट भी है, इनके ओनर बहुत ही अच्छे हैं और दो भाई हैं, तो वो इस हिसाब से आप यहाँ पे अगर आएंगे तो ये आपको जो है जगह पे कैमरा से रिलेटेड सामान और कैमरा भी रेंटल पे मिल जाएगा। तो ये आदर्श नगर की गली का हाल है। मैं थोड़ा आगे जाके दिखाने की कोशिश करता हूँ कि क्या माहौल है इसमें। मैंने अभी मुंबई के हालात थोड़े ठीक नहीं हैं, इसीलिए मुंह पर मास्क लगाया हुआ है और सर पे मैंने हेलमेट लगाया हुआ है, क्योंकि वैसे ही बहुत ज़्यादा खतरा यहाँ पे है। तो अभी ये जो देख रहे हैं ना आप मेरे साइड में, जो राइट साइड में, ये आ, फिल्म के प्रोडक्शन हाउस हुआ करते थे, अभी भी है लेकिन बंद है। ये देखिए, ये एक प्रोडक्शन हाउस है जहाँ पे एल्बम वगैरह भी सब बनता था, लेकिन आज के हालात क्या है, ताला लगा हुआ है यहाँ पर। तो अगर आपको कोई कहता है कि ये काम चालू है तो भाई बिल्कुल नहीं है। देखिए यहाँ पे चलता था। ऐसे बहुत सारे से धीरे धीरे प्रोडक्शन हाउस है जो अभी इस वक्त जो है ना बंद पड़े हुए हैं। चुके हैं शकुंतलम स्टूडियो में, आप मेरे पीछे देख सकते हैं ये है। और यहीं पे जो है बहुत सारे जो एक्टर थे, जो डायरेक्टर प्रोड्यूसर थे, वो अपना जो है नाटक का जो है ना वो प्ले वगैरह करते थे। तो ये सारी चीज़ें हैं। तो अभी फ़िलहाल ये कोरोना के चक्कर में बंद है, तो अगर आप यहाँ आने की सोच रहे हैं तो थोड़ा सा रुक जाइएगा।
तो बहुत सारे ऐसे लोग होंगे जो फिल्म से जुड़े कोई सवाल अगर यहाँ पूछते होंगे तो आदर्श नगर अंधेरी का नाम जरूर आता है। तो भाई ये वही आदर्श नगर अंधेरी है जहाँ की जानकारी मैं आपको दे रहा हूँ। तो भाई आप में से बहुत सारे लोग ज़रूर यहाँ पे आए होंगे। ये नागौरी की टी स्टॉल है जहाँ पर आपने चाय ज़रूर पिया होगा। आपको ये भी बता दूं कि जो भी व्यक्ति फिल्म इंडस्ट्री में स्ट्रगल करने के लिए आता है तो वो आदर्श नगर के इस नागौरी जो है चाय वाले के पास ज़रूर आता है। तो आपको बता दूं कि अभी ये खुल चुका है, लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग से ही जो है आपको सामान वगैरह जो भी चाय वाय पीना वो मिलेगा। तो यहाँ की जो सबसे खास चीज़ थी नागौरी डेयरी, वहाँ पे थोड़ी गर्दी जो है देखिए अभी इस समय कम है, तो आप भी आके चाय पी सकते हैं, लेकिन थोड़ा सावधानी से। तो ये जो है इलाका अभी धीरे धीरे से जो है ना शुरू होने के कगार पे है, लेकिन अभी भी production house यहाँ पे बहुत सारे बंद उन्होंने बताया है। तो मुझे लगता है कि आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी, और अभी कोई वीडियो चाहिए आपको, आप चाहते हैं कि इस विषय पे जानकारी दीजिए, तो प्लीज़ कमेंट बॉक्स में जाइए, वहाँ पर बताइए कि क्या चाहिए आपको, वीडियो किस प्रकार का चाहिए। और ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो प्लीज़ लाइक देके जाइएगा, और बिल्कुल जो नए हैं उनसे कहूँगा भाई साहब चैनल को सब्सक्राइब कर लो, वरना इस वीडियो को आप ढूंढते रह जाएंगे। तो चलिए अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार।